Hey hello guys, welcome to Vipul Graphics. So guys, आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ edit menu के बारे में। edit menu का यूज़ कैसे कैसे किया जाता है वो आप सीखेंगे इस आज की वीडियो में। सो गाइस, अगर आप मेरी वीडियो को स्टेप बाय स्टेप सही से फॉलो करेंगे तो आप सही से सीख सकते हैं। और अगर आप मेरी coreldraw की सीरीज़ फॉलो करते हैं और coreldraw पूरा सीखना चाहते हैं तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर coreldraw की जो प्लेलिस्ट है उसे ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइस, चलिए हमेशा की तरह आपका समय बिना बर्बाद करे वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट। सो गाइस, सबसे पहले आपको एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेना है। एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद आपको edit menu में जाना है। तो सबसे पहला हमारे पास edit menu में ऑप्शन आता है अंडू क्रिएट। अंडू क्रिएट आप शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस जेड के साथ भी जा सकते हैं। सो, अगर हम इसे अंडू करते हैं तो हमने जो ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था उसकी पिछली स्टेप यानी जो कुछ भी नहीं था तो उसमें चला जाता है। और अगला स्टेप आता है हमारे पास री अंडू क्रिएट। अगर री अंडू क्रिएट करते हैं तो जो ऑब्जेक्ट अभी हमने हटाया था वो वापस आ जाएगा। तो री अंडू करने के लिए इसकी शॉर्टकट की है control plus shift plus Z. अगर आप ये प्रेस करते हैं कीबोर्ड पे तो आपकी जो भी अंडू की भी अंडू किया हुआ ऑब्जेक्ट है वो वापस आ जाएगा। हम इस पर क्लिक कर लेते हैं, ये देखिए ये वापस आ चुका है। अगला हमारे पास आता है रिपीट। अगर हम कोई भी ऑब्जेक्ट को यहाँ से यहाँ Copy करते हैं और हम जाते हैं edit menu में और क्लिक करते हैं रिपीट डुप्लीकेट, इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस are. अगर आप ये करते हैं तो आपका ऑब्जेक्ट है वो आपस में रिपीट होता रहेगा। ये देखिए, अगर मैं कंट्रोल प्लस are करता हूँ तो ये रिपीट होता चला जाएगा। सो, हम इसका यूज़ कोई भी ऑब्जेक्ट को रिपीट करने के लिए करते हैं। edit menu का अगला ऑप्शन आता है हमारे पास Cut. अगर हम किसी भी इमेज को एक जगह से दूसरी जगह मूव करना चाहते हैं तो उसके लिए हम Cut का यूज़ करते हैं। जैसे मैं यहाँ पर दूसरा न्यू टैब ओपन करता हूँ और मेरे पहले वाले टैब में जाकर मैं यहाँ से एडिट में जाता हूँ और Cut करता हूँ। उसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एक्स। अगर आप इसे यहाँ से Cut कर लेते हैं, Cut करने के बाद ये ऑब्जेक्ट यहाँ से गायब हो जाएगा। गायब होने के बाद आप दूसरे जो भी आपने नया टैब या नई डॉक्यूमेंट जो क्रिएट की है वहाँ आपको जाना है। वहाँ जाने के बाद आपको वहाँ पर सिंपली कर देना है पेस्ट। पेस्ट करने के बाद आ, आपकी जो भी ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर सिंपली दूसरे डॉक्यूमेंट में Copy हो जाएगा, अर्थात मूव हो जाएगा। और सो गाइस अगला हमारे पास ऑप्शन आता है edit menu में copy from copy properties from. इसमें हम क्या करते हैं, हम कोई भी जैसे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद इसमें कलर फील करके और आउटलाइन यहाँ से गायब कर देते हैं। तो हम अगला कोई भी एक ऑब्जेक्ट दूसरा क्रिएट करते हैं। क्रिएट करने के बाद हम इस ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी इसमें Copy करेंगे, तो उसके लिए हम इसका यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ से जिस ऑब्जेक्ट में हमें प्रॉपर्टीज़ Copy करनी है उस ऑब्जेक्ट को हम सिलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हमें एडिट में जाना है। एडिट ऑप्शन में जाने के बाद हम चुनेंगे Copy प्रॉपर्टीज़ फ्रॉम। तो यहाँ पर हमें सिंपली क्लिक कर देना है और यहाँ से सब पे हमें चेक कर देना है। चेक करने के बाद यहाँ से ओके पे क्लिक करना है और जिसकी हमें प्रॉपर्टीज़ Copy करनी है उस ऑब्जेक्ट पे जाके यहाँ पर सिंपली राइट क्लिक कर देना है। ये देखिए जितनी भी इसकी प्रॉपर्टीज़ थी वो यहाँ पर दूसरे ऑब्जेक्ट पे Copy हो चुकी है। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और अगर आपको coreldraw से रिलेटेड और भी वीडियोस चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं ऐसी वीडियो और लाता रहता हूँ। सो गाइस तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.